वेलकम बैक दोस्तों टु दे अनदर एपिसोड और अब हम फिलाल जोशी मेट पहुंचने वाले हैं यहां से 9 किलोमेटर है माडा गाउं से हम लोग निकल चुके थे रास्ते में बहुत बारिश और बहुत जैम मिला हैं अब ही आगे देख सकते हो यह कितना जाम है सड़क पर कैसे वहकल जा रहा है देख रहो सामने तो बहुत ही तगड़ा जाम लगा हुआ है और हम यहां से पहुंचने वाले हैं एक घंटा तो लगी जाएगा ऐसे जाम में मुझे ऐसा लगता है तो चलो पहुंचते हैं और इसके बाद रिव्यू करते हैं तो वेरी गूल मॉर्निंग दोस्तों कल रात को काफी लेट हो गया तो आके हम लो तुरन से सो गया और फिल्हाला मुक्य हैं जे एमेस गस्थाउस है जो की परता आपका जोशी मत मी तो आज हम इस गस्थाउस का रिव्य करेंगे काफी प्यारा है इन बिल्ड इसमें रेस्ट लोकेशन आपको देखने को मिल जाएगी बाहर की नेचरल ब्यूटी आपको देखने को मिल जाएगी आपको मैं दिखाता हूँ खिड़की के बाहर का नजारा फिलाल देखो यहां पर सेटिंग अरेनिमेंट ऐसा दिया हूए यहां पर और देखो इस साइड देखो पहाड है भाई क्या नजार है भाई साब देख रहो है तो यह से कहते है नेच्रल ब्यूटी और यह जो मतलब आपको यह जो आपको होटेल है या होटेल कम बहुत ही बैतरीन खाना है और बहुत ही बैतरीन गेस्टाव से यह है हम तो कल रात को यहां रुक रहे तो बहुत ही तबड़ी नहींदा आगए थी आपको अपने रूम में ले चलता हूं फटा फक्ट से तो यह देखो डबल बैड़ वाला दो बेढा में मिला था है बाई सा का नाम होगा अर्विन विस्ट तो इनकी सर्विस बहुत अच्छी लगी हमें और नेक्स टाइम अगर आप आप तो यह आपका जोटी मठ में कहां पे होगा यह नत्राज चौक पे इनका गेस्टावस प्लस होटेल दोनों है रेस्टोरेंट दोनों है और बहुत अच्छा म अगले व्लॉग में तब तक के लिए स्टे टून्ट टेक केर बाबाइ